Welcome back to shwetakitchen&tips। तो फ्रेंड्स, दिवाली की कुछ ऐसी खास ट्रिक लेकर आ गई हूँ जो कि आपके बहुत काम आएगी। बिना एक बूंद तेल के सारी रात दिया जलाएंगे और साथ ही साथ मार्केट वाली कैंडल हम घर में बना के तैयार करेंगे। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। यहाँ पर सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ इस तरीके से डिस्पोज़र वाला जो बाउल आता है ना उसका। तो आप इसको क्या कहते हैं बताइएगा। तो यहाँ पे ये जो बीच वाला सर्कल है इसको हम कट कर लेंगे। ये वैसे भी हमारे घर में पड़ा ही रहता है और मेरे पास तो काफ़ी ज़्यादा पड़ा है। यहाँ पर मैं आपको आइडिया दो से दूंगी, बाकी मैं बाद में बनाकर रेडी करूँगी। और अगर ये पड़ा है, किसी काम में नहीं है या फिर ये फैल गया है तो भी आप इसका यूज़ ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने इसको बीच में से कट कर लिया है और ले लिया है एक छोटे वाले बॉटल का ढक्कन, और उस ढक्कन को बीच में रख के पहले हम इसको शेप दे देंगे। उसके बाद स्टेपलर लेंगे और इसको इस तरीके से हम पिन लगा देंगे। तो ये जो फैला हुआ है ना ये बिल्कुल अच्छे तरीके से कटोरी के शेप में आ जाएगा, मतलब कि ये जो बॉटल का कैप है बिल्कुल उसका शेप ले लेगा। ये चीज़ करने में थोड़ा आपको टाइम लगेगा, मतलब थोड़ा मतलब कितना, ज़्यादा से ज़्यादा अगर टाइम लगेगा तो साठ सेकेंड, मतलब एक मिनट का टाइम आपको लगेगा। और एक दो जब आप बना लेंगे तो ये तो कुछ सेकंड्स में ही बन जाएंगे। ये देखिए ये बहुत ही परफेक्ट बन चुका है, आपने देखा ही। इसी प्रोसेस से मैं दूसरा भी बना लूँगी। अब यहाँ पे ये देखिए ये है दवा वाला रैपर, जो फॉइल पेपर होती है आप उसका यूज़ करते हैं, है ना। तो आज हम उसका यूज़ नहीं करने वाले हैं, आज हम इस तरीके से वेस्ट चीज़ों का यूज़ करके बेस्ट चीज़ें बनाएंगे। तो इस दवा के रैपर को मैंने एक छोटे पीस में काटा है और यहाँ पे इसके अंदर ढक्कन रखा है बॉटल का और इसको शेप दे दिया। देखिए ये परफेक्ट शेप ले चुका है। अब जो एक्स्ट्रा है इसका पार्ट उसको हम कैंची की मदद से काट देंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। तो देखिए घर में कुछ ऐसी चीज़ें पड़ी ही होती हैं जो हमारे काम में नहीं आती हैं, लेकिन उससे आप अपने बहुत सारे पैसे बचा सकते हैं। और इसको काटने के बाद फिर से इसमें बॉटल का ढक्कन रख के इसको अच्छा शेप दे देंगे। तो देखिए ये परफेक्ट तैयार हो चुका है। ये बिल्कुल मार्केट में जो कैंडल मिलती है ना, बिल्कुल उसी टाइप का आप इसे घर में बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। और ये है कुछ टूटी फूटी कैंडल्स। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास जो भी थी मैंने ले ली। यहाँ पर मैंने नई कैंडल नहीं मंगाई है और ये पिछले साल की बची हुई कैंडल्स थी शायद, टूटी फूटी सी, वही मैंने यूज़ की है। अब यहाँ पे एक येलो कलर की थी वो भी मैंने डाल दी। और यहाँ पर देखिए एक ये जो बर्थडे वाली कैंडल है इसका हमें धागा नहीं निकालना है, इसको हमें बस ऐसे तोड़ के डाल देना है। इसके धागे का हम क्या यूज़ करेंगे वो मैं आपको बताऊंगी लास्ट में। तो यहाँ पे इसको मिट्टी के बर्तन में गर्म करेंगे ना तो ये कुछ देर तक गर्म रहेगा, जल्दी जमेगा नहीं। और ये जो धागा है इसे हम साइड में कर लेंगे ताकि ये फिर से इसमें मेल्ट ना हो। लो फ्लेम पर इसे मैंने मेल्ट कर लिया है। और अब यहाँ पे जिसमें भी आपको दिया जलाना है, तो मैंने यहाँ पे एक कांच का बाउल लिया है, इसमें पानी डाला है और पानी डाल के ये जो मैंने डिस्पोज़र वाले कटोरी का दिया बनाया था वो मैंने रखा है, क्योंकि इसको इसमें रखने से ना ये बहुत जल्दी से जम जाएगा।
और ये क्लिप कट गई है तो ध्यान से देखिएगा, ये मैंने पहले कटोरी को इसके अंदर रखा और फिर इसमें ये मेल्ट की हुई कैंडल्स को डाला। और ये जो मैंने दवा वाले रैपर से बनाया था उसको आप चाहे नीचे रखें चाहे ऊपर, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसको भी मैं पहले भर लूँगी और उसके बाद में इसे भी रख देंगे एक साइड में जमने के लिए। तो देखिए अभी मैंने किसी में भी रुई बत्ती नहीं डाली है। अब रुई बत्ती डालेंगे तो गोल वाली रुई बत्ती अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो नीचे से उसको फैला लीजिएगा, क्योंकि अगर आप ऐसे ही रख देंगे ना तो वो लुढ़क जाएगी। यहाँ पे इसे मैंने फैला लिया और ये देखिए थोड़ा सा इसमें कैंडल बचा हुआ था तो मैंने इसमें रख के ये सारी कैंडल इसको सुखा दी, मतलब इसने सोख ली। अब ये जो दवा वाला रैपर है इसमें ये गोल वाली बत्ती मैं लगा दूँगी और इसे रखूँगी साइड में। और देखिए तब तक में ये जम गया, इसीलिए मैंने इसको पानी में रखा था। और क्योंकि ये कागज़ का है तो फैल भी सकता है, इसलिए पानी में रख के अगर आप इसे मेल्टेड कैंडल इसमें डालेंगे तो ये फैलेगी नहीं। अब इसे मैं प्लेट में निकाल लूँगी और यहाँ पर जो बत्ती कैंडल को पिघलाते हुए हमने उसमें रखी थी ना, वही वाली यहाँ पर लेनी है। तो ये पहले से ही कैंडल लगी हुई है और ये इस वजह से कड़ी हो जाती है, तो इसके दो टुकड़े करके मैं इसके बीच में लगा दूंगी। और ये पूरी तरह अभी जमा नहीं है, इसलिए बहुत आसानी से इसके अंदर ये चला भी गया। अब यहाँ पे देखिए वो मेरे पास थोड़ा सा और बचा था तो मैंने वो भी डाल दिया। अब यहाँ पर जब ये अच्छे से जम जाए तो आप इसको कैंची से काट के निकाल दीजिए, जैसे वीडियो में देख पा रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने दिया है आपको आइडिया। अगर आप खुद से बनाना चाहते हैं घर में तो ये सारी चीज़ें आप घर में बना सकते हैं। खाली बैठे-बैठे अगर आप बनाएंगे अपने हाथों से तो वो उसकी बात कुछ और ही होती है। ये देखिए इस तरीके से ये बन गया। अब यहाँ पे एक्स्ट्रा जो इसकी बत्ती है वो मैं काट दूँगी। तो जब इसमें ये मेल्ट किया हुआ कैंडल लगा रहता है तो ये काफ़ी कड़ी रहती है, जिसकी वजह से ये बहुत ही आसानी से एक जगह असेंबल रहती है, इधर-उधर नहीं भागती है। अब सारी कैंडल्स तैयार हो चुकी हैं। अब ये लास्ट वाली, ये देखिए ये भी थोड़ी जम गई है, लेकिन अभी पूरी तरह नहीं, लेकिन फिर भी मैं इसे निकाल ले रही हूँ। तो थोड़ा सावधानी बरतेंगे और अगर पूरी तरह जम जाए तो आप कैसे भी खींच खाच के निकाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए अब एक गोल बत्ती मैंने रखी है और यहाँ पर ये जो मैंने बनाई हुई बत्ती है वो मैंने रख दी है। तो मार्केट से अगर हम ख़रीद के लाते हैं तो हमें काफ़ी महंगी भी पड़ती है, और अगर हम हाथ से बनाते हैं तो सबसे ज़्यादा खुशी तो ये होती है कि मैंने खुद से बनाकर इसे तैयार किया है। तो यहाँ पे देखिए इसमें मैंने रख के इसे जला दिया है और ये देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। अब ये जो मिट्टी का दिया है इसमें भी अच्छे तरीके से पानी भर लिया है मैंने और एक ये कैंडल बत्ती इसमें भी लगा दे रही हूँ। अब आप इसे जला के कहीं भी रखिए, डेकोरेशन के लिए है ये सारी चीज़ें, पूजा के लिए नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि पूजा में हम कैंडल नहीं जलाते हैं, हम मिट्टी का दिया और तेल या फिर घी से दीपक जलाते हैं। अब यहाँ पर ये मैं जो फू-, इसमें फूल था ना गुलाब का, वो मैं तोड़ के डाल दे रही हूँ, क्योंकि ये ऐसे पे ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स ये छोटी-छोटी ट्रिक्स को अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो आप अपने हाथों से ही बहुत ही सुंदर सुंदर चीज़ें घर में बना पाएंगे और दिवाली की तैयारी भी बहुत अच्छे से कर पाएंगे। अगर ये वेस्ट चीज़ों से बेस्ट चीज़ें बनाने का ट्रिक आपको भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार भरा सपोर्ट ज़रूर दीजिएगा।